Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम एक और method कवर करेंगे जो है join. join method को भी हम बहुत सारे सिनेरियोज के लिए यूज़ कर सकते हैं Python में। join method करता क्या है, लास्ट सेशन में हमने देखा था यहाँ पे स्प्लिट का। तो स्प्लिट क्या करता है, किसी भी स्ट्रिंग को लिस्ट में कन्वर्ट कर देता है, और join क्या करेगा, उसका रिवर्स करता है। तो अगर आपके पास कोई लिस्ट है उसको आपको एज ए स्ट्रिंग वापस से कन्वर्ट करना है तो आप वो कर सकते हो join method के थ्रू। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने उसके डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज बनाए हुए हैं, हम एक एक करके सिनेरियोज को देखेंगे और उसका आउटपुट चेक करेंगे। तो पहले सिनेरियो में हम क्या कर रहे हैं, हमने एक वर्ड लिस्ट बनाया है और उसमें हमने hello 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 world Python, ये तीन वर्ड हमने इसमें एज एन एलिमेंट स्टोर कर दिए। अब हम क्या कर रहे हैं, ये लिस्ट वगैरह क्या होता है अगर आपको इसका आइडिया नहीं है तो अभी के लिए बस आप इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हो। जैसे जैसे हम सेशंस में आगे बढ़ेंगे तो हम ये पूरा डिस्कस करने वाले हैं लिस्ट क्या होता है, है ना, ये सब डिटेल में देखेंगे। बट अभी के लिए आप इतना समझ सकते हो क्योंकि हम मेन फोकस कर रहे हैं method पे। तो ये एक लिस्ट है कैरेक्टर्स की, वर्ड लिस्ट, ठीक है। और इसको फिर हम क्या कर रहे हैं, लाइन नंबर टेन पे प्रिंट कर रहे हैं as it is. So before method used, यहाँ पे मैंने बैकस्लैश एन इसलिए दिया है कि ये एक नेक्स्ट लाइन से आया है, ठीक है। तो बिफोर method यूज्ड, जो ये लिस्ट है इसको हम पहले स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहे हैं तो एस टी आर में कन्वर्ट किया, और फिर हम क्या कर रहे हैं, ये प्रिंट हो जाएगा एज इट इज. फिर हम कर रहे हैं join का यूज। तो join में आप देख रहे हो यहाँ पे हमने ब्लैंक लिखा डॉट join वर्ड लिस्ट। तो ये क्या करेगा, join करेगा इन सबको ब्लैंक के साथ में। तो जैसे पहला एलिमेंट लेगा, फिर एक स्पेस ऐड कर देगा, फिर दूसरा, फिर स्पेस, फिर तीसरा, ठीक है। तो ये एक वे है जिसके थ्रू पे, जिसके थ्रू हम वापस से स्ट्रिंग बना सकते हैं। और फिर हम क्या कर रहे हैं, आफ्टर method यूज में स्ट्रिंग को प्रिंट कर रहे हैं। तो इसका आउटपुट चेक करते हैं, फिर आपको ज़्यादा क्लियर होगा। तो मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ कंट्रोल शिफ्ट एल मेरे टर्मिनल को ओपन करने के लिए। जैसे ही टर्मिनल हमारा ओपन होगा तो हम यहाँ पे प्रोग्राम को रन करेंगे। तो प्रोग्राम रन करने के लिए आपको लिखना है Python session fourteen fourteen dot py, ठीक है। इस पर एंटर हिट करोगे तो ये कुछ आउटपुट इसने शो किया सभी सिनेरियोज के लिए। वन बाय वन हम गो थ्रू करते हैं। तो पहला सिनेरियो है हमारे पास बिफोर method यूज, ये इस तरह से लिस्ट थी। अब आप देख सकते हो इसने इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया विद स्पेसेस, ठीक है। तो ये एक method है join method. इसका Syntax इस तरह से लिखना है आपको, पहला वो आर्ग्यूमेंट जिसके साथ आपको उसको अटैच करना है, और फिर डॉट और join method है, उसके पैरेंथेसिस में आप उस वेरिएबल या उस लिस्ट को डाल सकते हो जिसको आपको कन्वर्ट करना है स्ट्रिंग में, ठीक है। अब हम देखते हैं सिनेरियो सेकंड। सिनेरियो सेकंड में भी हमारे पास एक लिस्ट है, उसको हम कन्वर्ट करेंगे, बट उसके बाद उस टाइम पे क्या हमारे को अगर मान लो स्पेस की जगह कुछ और कैरेक्टर से उसको अटैच करना है तो क्या करेंगे, हम वो कैरेक्टर यहाँ पे पास कर सकते हैं। तो लाइन नंबर 17 पे तो हमने एज इट इज उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट किया, कॉन्कैट किया बिफोर method यूज से और प्रिंट कर दिया। लाइन नंबर 18 में हम क्या कर रहे हैं, उसको join कर रहे हैं with hyphen. So after method use में आ गया हाइफन और इसको हमने अटैच कर दिया, फिर बैक स्लैश एन किया। तो सेकेंड सिनेरियो का आउटपुट भी देख लेते हैं पेज डाउन करके।
तो यहाँ पे हमने पेज डाउन किया तो यहाँ पे आया before method use apple banana orange और आफ्टर method यूज़ ये बन गया apple hyphen banana hyphen orange ठीक है? तो ये एक था हमारा सेकंड सिनेरियो अब हम देखते हैं थर्ड सिनेरियो थर्ड सिनेरियो में हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास एक नंबर लिस्ट है, उस नंबर लिस्ट को हमारे को कन्वर्ट करना है स्ट्रिंग में और इस टाइम हम उसको सेपरेट आउट करेंगे कॉमा से, ठीक है? तो हमने क्या किया, पहले लाइन नंबर थर्टीन पे कुछ numbers as a list element store किया और फिर प्रिंट कर दिया उसको एज इट इज़ तो प्रिंट करने के लिए हम एस method का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है? तो एस method हुआ यहाँ पे यूज़ और ये प्रिंट हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, join का यूज़ कर रहे हैं। ये एज इट इज़ प्रिंट करने के लिए किया, अब join का यूज़ करेंगे और इस टाइम मैंने आर्ग्यूमेंट में पास किया है कॉमा तो ये क्या करेगा, नंबर लिस्ट में कॉमा को अपेंड करके और जो भी फाइनल लिस्ट आएगी वो स्ट्रिंग आएगी वो यहाँ पे शो होगा। तो इसको चेक करते हैं आउटपुट में। तो इसको ये कुछ इस तरह से आएगा। बिफोर method में ये, ये एक लिस्ट थी और फिर जब आफ्टर method यूज़ किया तो ये एक एज ए स्ट्रिंग आ गया हमारे पास, ठीक है। तो ये था हमारा फोर्थ थर्ड सिनेरियो। अब हम देखेंगे फोर्थ सिनेरियो। फोर्थ सिनेरियो में अगर आपके पास कुछ इस तरह से इंडिविजुअल कैरेक्टर की लिस्ट है और उसको आपको वापस से वर्ड बनाना है तो कैसे करेंगे? उसके लिए भी हम पहले नॉर्मल प्रिंट कर देंगे जैसा है बिफोर method के लिए। तो before method use normal print हो जाएगा और लाइन नंबर 32 पे हम ये ये Syntax यूज करेंगे। तो यहाँ पे ना आप ब्लैंक दोगे ना कोई कैरेक्टर पास करोगे, आप बस इसको डबल कोट लगा दोगे और कुछ भी स्पेस वगैरह नहीं है यहाँ पे। और फिर डॉट join कैर लिस्ट, तो ये क्या करेगा, सभी कैरेक्टर्स को join करेगा विदाउट एनी डेलीमीटर, ठीक है। तो इसको अगर मैं पेज डाउन करूँ तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, हेलो था ये, और इसने कुछ भी यहाँ पे बीच में ऐड नहीं किया और डायरेक्ट सारे कैरेक्टर्स को join कर दिया। तो इस केस में जैसे मान लो आपके पास कोई ऐसी रिक्वायरमेंट आपके पास एक थर्ड प्रोग्राम से या कोई एक्सटर्नल प्रोग्राम से आपके पास इस तरह से ब्रेकआउट कैरेक्टर्स आ रहे हैं और उसको आपको कन्वर्ट करना है स्ट्रिंग के अंदर, तो वहाँ पे आप ये join method का यूज़ कर सकते हो। अब हम देखते हैं फिफ्थ सिनेरियो। फिफ्थ सिनेरियो में हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास इस तरह से line one, line two, line three लिखा हुआ है। अब हमें सपोज ऐसा करना है कि इनको सेपरेट लाइन में लिखना है, तो वो कैसे होगा, पहले हमने इसको नॉर्मल प्रिंट कर दिया, एस टी आर में कन्वर्ट करके बिफोर method यूज़ के साथ अटैच कर दिया, और फिर हम लाइन नंबर थर्टीन पे बैकस्लैश एन आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं। तो ये बैकस्लैश एन क्या करेगा, हर एलिमेंट को एक नई लाइन में लिख देगा। तो हमारा आउटपुट कैसा आएगा वो चेक करते हैं। तो यहाँ पे क्या था, line one, line two, line three था, तो उसने आफ्टर method यूज में लाइन वन डाला, फिर लाइन टू और फिर लाइन थ्री। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लाइनें चेंज हुई, ठीक है। अब लास्ट जो सिनेरियो है वो है हमारे पास सिक्स सिनेरियो। इसमें हम क्या कर रहे हैं, अगर हमारे को या इसका आउटपुट मैं दिखाता हूँ इसको, हाँ तो कुछ इस तरह से। अब इसको मेरे को क्या करना है, सारे कैरेक्टर्स को एक साथ, पूरे वर्ड्स हैं जो मेरे पास, उन सबको एक साथ लिखना है। तो वो कैसे लिखेंगे, before method use S T R string, ये तो नॉर्मल प्रिंट कर दिया, जैसी हमारे पास लिस्ट थी वो एज इट इज़ लिस्ट यहाँ पे आ गई। और नेक्स्ट में हमने क्या किया, विदाउट एनी पैरामीटर हमने इसको join को यूज़ किया, तो ये क्या करेगा, इसको अटैच कर देगा और सारे वर्ड्स एक साथ आ जाएंगे, ठीक है। तो ये था एक सिनेरियो जिसमें हम यूज़ कर सकते हैं join method का। तो यहाँ पे अभी हमने सिक्स सिनेरियोज देखे हैं, मोस्टली यही सिनेरियोज यूज़ होते हैं, बट अगर आपको कोई और रिक्वायरमेंट के लिए भी यूज़ करना है तो आप वो भी कर सकते हो। जैसे मान लो आपको किसी डेटा को हैश सिंबल या एट द रेट सिंबल के साथ में सेपरेट आउट करना है, तो उस केस में भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो और इसको याद करने का एक सिंपल वे ये है कि जो भी चीज़ हम परफॉर्म करते हैं स्प्लिट method से, ये उसका रिवर्स करता है, ठीक है। स्प्लिट क्या करेगा, उसको ब्रेक डाउन करेगा और join उसको मर्ज करेगा। तो जैसा इनका नेम है वैसा ही ये वर्क कर रहे हैं, तो ये बहुत ही इजीली आप समझ सकते हो कि स्प्लिट है तो मतलब वो स्प्लिट आउट करेगा चीज़ों को, और join है तो वो सबको अटैच करके एज ए स्ट्रिंग बना देगा, ठीक है। सो आई होप ये सेशन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.